स्वागत है दोस्तों जियोग्राफी की टेस्ट सीरीज में। यह है टेस्ट नंबर 8। यदि आपने पिछले 7 टेस्ट नहीं दिए हैं तो आप सेम चैनल में जाकर geography test series playlist देख सकते हैं। आज का हमारा टॉपिक है भारत के ग्लेशियर, जिसमें हम हिमनद और दर्रे की पूरी जानकारी के अध्ययन करेंगे, फिर प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। आइए शुरू करते हैं आज का हम वीडियो। हिमालय के हिमनद के पिघलने की गति वर्ल्ड में सर्वाधिक है। इस संबंध में यह महत्वपूर्ण हो जाता है कि गंगा का जो उद्गम स्थल है गंगोत्री, उसका ग्लेशियर इतनी तेज़ी से पिघल रहा है डियर एस्पायरेंट कि पिछले 50 साल में यह आधा रह गया है। वर्तमान में तीव्र दर से पिघलने के कारण इनका विस्तार कम होता जा रहा है और नदियों में जल की मात्रा बढ़ती जा रही है। जैसे कि आप फिगर में देख पा रहे होंगे कि आपको जो हिमनद दिखाए गए हैं, चोगो लंगमा हिमनद, रेमो हिमनद, सियाचिन हिमनद, जो हमारी ट्रांस हिमालयन श्रेणी है, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, वहाँ बहुत सारे हिमनद रहते हैं। आइए हम दर्रों को इंट्रोडक्टरी पार्ट जान लेते हैं। तो भारत के जम्मू कश्मीर राज्य में 5 दर्रे हैं। अब आइए बेसिकली हम समझते हैं दर्रा होता क्या है। किसी पर्वत अथवा पहाड़ी में स्थित अनुप्रस्थ अर्थात सकरे मार्ग को, सकरा और जो निचला मार्ग होता है जिससे होकर स्थल मार्ग गुजरता है, उसे दर्रा कहते हैं। डियर एस्पायरेंट, जैसे कि दो पहाड़ों के बीच में अगर हमें उन्हें पार करना है तो हम उस सकरे मार्ग को खोजते हैं जिससे स्थल मार्ग के माध्यम से हम आसानी से जा सकें, उसे दर्रा कहते हैं। जम्मू कश्मीर में 5, हिमाचल प्रदेश में 3, अरुणाचल में 3 और मणिपुर में 1 है। आइए हम इन्हें डिटेल्स में जानते हैं। जम्मू कश्मीर में बुर्जिल, जोजिला और बनिहाल दर्रा है, जबकि हिमाचल प्रदेश में शिपकीला, मुरलिंग, मनाला और नीतीला है। जम्मू कश्मीर में यह थे हमारे 5 दर्रे। मणिपुर का दर्रा जो बार बार पूछा जाता है तुजू है। अरुणाचल प्रदेश के बुमडीला, यांगआप, दिफू। आइए क्वेश्चन नंबर 1 पर आते हैं। हिमालय के हिमनद की पिघलने की गति किस प्रकार से है? यह उत्तराखंड पीसीएस 2005 का क्वेश्चन है और हिमालय के हिमनद की पिघलने की गति वर्ल्ड में सबसे अधिक है। इसको याद रखिएगा, वर्ल्ड में सबसे अधिक तेजी से हिमालय के ग्लेशियर पिघल रहे हैं और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। अब यहाँ पर इसका कारण भी पूछा जा सकता है कि यह क्यों पिघल रहे हैं, तो उसका कारण है ग्लोबल वार्मिंग। और यह अगले आने वाले 3 सालों में कितना अनुमान लगाया गया है पूरी पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने का, 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड। ग्लोबल वार्मिंग के कारण हिमालय के ग्लेशियर सबसे तेजी से पिघल रहे हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पर।
सियाचिन ग्लेशियर का विवाद किन दो देशों के बीच में है? बेसिकली सियाचिन ग्लेशियर एक्साई चाइना का पार्ट है। अब वहाँ पर भारत और पाकिस्तान की सीमा लगी हुई है। तो सियाचिन ग्लेशियर का जो विवाद है डियर एस्पायरेंट्स, वह भारत और पाकिस्तान के बीच में है। यहाँ पर बहुत से विद्यार्थी भारत और चीन टिक कर देते हैं, जो कि एक गलत आंसर है। राइट आंसर यहाँ पर भारत और पाकिस्तान। सियाचिन ग्लेशियर भारत के उत्तर में बर्फीली चोटियों से आच्छादित है। भारत व पाकिस्तान के मध्य विवाद का विषय बना हुआ है। आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर। सबसे बड़ा हिमनद निम्न में से कौन सा है? ऑप्शन ए कंचनजंगा, जम्मू, गंगोत्री और केदारनाथ। तो यहाँ पर राइट आंसर है हमारा गंगोत्री। हिमालय में हिम रेखा की ऊंचाई सर्वत्र भिन्न है। हिम रेखा वह रेखा होती है जिस ऊंचाई पर जाकर जल बर्फ में बदल जाता है, क्योंकि ऊंचाई पर जाने पर टेम्परेचर घटता है। गंगोत्री हिमालय यहाँ पर हिम, हिमनद यहाँ पर सबसे बड़ा हिमनद है और गंगोत्री के गौमुख से ही गंगा नदी निकलती है। इसी हिमनद के गौमुख नामक स्थान से गंगा नदी का उद्गम स्थान है। तो right answer is option C. Question number चार पर आते हैं। किसी नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात स्थित है। यहाँ पर वाटरफॉल शिव समुद्रम के बारे में बताना है कि वह किस नदी पर स्थित है। यह M P P C S pre 2016 का क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर है कावेरी। कावेरी नदी पर स्थित है शिव समुद्रम जलप्रपात। Right answer is here option A. Kaveri नदी के बाद अगर हम दक्षिण भारत की गंगा कावेरी नदी कहलाती है, बूढ़ी गंगा गोदावरी है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। निम्नलिखित में से कुंचिकल जलप्रपात की ऊंचाई कितनी है? यह बीपीएससी प्री जीएस 2002 का क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें बताना है कुंचिकल झरने की ऊंचाई। कुंचिकल जलप्रपात कर्नाटक के सिगोमा जिले में स्थित है। इसकी ऊंचाई 455 मीटर लगभग 1500 फीट है। तो यहाँ पर अगर फीट में पूछी जाए तो 1500 फीट और मीटर में पूछी जाए तो 455। जोग या गोरसप्पा की पूछी जाए तो उसका होगा 255 मीटर, शिव समुद्रम की 90 मीटर। आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। निम्नलिखित को सही सुमेलित कीजिए। यहाँ पर झीलों के नाम एक तरफ दिए गए हैं, दूसरा नदियों के नाम दिए गए हैं। गोविंद सागर, कोलेरू झील, उकाई जलाशय और बुलर झील। तो कोलेरू झील कृष्णा नदी से संबंधित नहीं है, तो यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी। बाकी गोविंद सागर सतलज से संबंधित है, उकाई जलाशय ताप्ती से और बुलर झेलम से।
तो इस प्रकार से कोलेरू झील किसी नदी पर स्थित नहीं है। कोलेरू को अगर किसी नदी के साथ जोड़ा जाता है तो वो वहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन होगा। तो right answer is here Kolleru झील is not related to Krishna. Question number seven पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी झील दो भारतीय राज्यों की साझेदारी करती है? यह बीपीएससी प्री का क्वेश्चन है। आइए हम मैप के माध्यम से समझते हैं। जो पुलिकट झील आप मैप में देख पा रहे होंगे डियर एस्पायरेंट, वह तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दो राज्यों से जुड़ी हुई है। तो राइट आंसर है यहाँ पर हमारा पुलिकट झील। यह बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन 2007 का क्वेश्चन था। यहाँ पर पूछा गया था कौन सी झील दो राज्यों से जुड़ी है, तो यहाँ पर राज्यों के नाम भी पूछे जा सकते हैं, आंध्रा और तमिलनाडु, और झील का नाम है पुलिकट झील। आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। कयाल क्या है? कयाल के बारे में बताना है। कयाल बेसिकली केरला की झीलें हैं जो बहुत ही अच्छा पर्यटक स्थल होता है। केरल का जो तटीय भाग होता है डियर एस्पायरेंट, अधिक से अधिक कटा फटा है। इसके कारण सागरीय जल स्थल भागों से अंदर तक प्रवेश कराया है। स्थल भाग जब कटा होता है, जैसे आप इमेज में देख रहे होंगे, जब एक कटा फटा है तो समुद्र का जल अंदर प्रवेश कर जाता है और वह झील का निर्माण करता है। केरल में इन्हीं झीलों को कयाल कहा जाता है और यह बहुत ही अच्छा पर्यटक स्थल होता है। यहाँ पर बहुत से पर्यटनकर्ता यहाँ पर जाते हैं। तो right answer is D. Question number nine पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक लैगून झील नहीं है? अब यहाँ पर लैगून झील खारे पानी की झील होती है जो कि समुद्र से अलग होकर तटीय क्षेत्रों में निर्मित छिछली अर्थात कम गहराई वाली खारे पानी की झीलें लैगून झील कहलाती हैं। यह बेसिकली समुद्र का ही जल इन झीलों में होता है। यह खारे पानी की झीलें होती हैं। अगर लैगून झील को पूछा जाए तो खारे पानी की झील हो गई, और सबसे बड़ी लैगून झील पूछी जाए खारे पानी की झील तो चिल्का झील उड़ीसा है। यहाँ लैगून झील नहीं पूछा गया है तो पेरियार झील केरल में है, यह लैगून झील नहीं है। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। भारत में सर्वप्रथम एक समुद्री सेंचुरी कहाँ स्थापित की गई है? Uttarakhand R O A R O दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें बताना है कि सर्वप्रथम समुद्र की सेंचुरी कहाँ पर स्थापित की गई है। यहाँ पर राइट आंसर है कच्छ की खाड़ी में। यह कहाँ स्थित है कच्छ की खाड़ी? गुजरात में। यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है कि कच्छ की खाड़ी में कौन सी नदी विलीन हो जाती है? लूनी नदी। ऐसी कौन सी नदी है जो समुद्र तक नहीं पहुँचती है? लूनी नदी। लूनी नदी किसका निर्माण करती है? दलदल का। तो right answer is option C. Question number ग्यारह पर आते हैं। हिमरेखा कितने मीटर के बीच होती है? हिमरेखा डियर एस्पायरेंट वह ऊंचाई होती है जहां पर हमारा जल बर्फ में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे जैसे हम भूपर्पटी से ऊपर की तरफ जाते हैं टेम्परेचर कम होता जाता है और जैसे ही हम 4500 से 6000 मीटर ऊंचाई तक जाते हैं वहाँ हिमरेखा हमें मिलती है। तो जैसे हम देखते हैं हमारे जो बादल हैं वह आइस के फॉर्म में क्यों होते हैं? क्योंकि वो हिमरेखा से ऊपर स्थित होते हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पर। निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकटक झील स्थित है? लोकटक झील के बारे में और भी बहुत सी चीज़ें पूछी जाती हैं, बार-बार एग्जाम में यह टॉपिक रहता है। लोकटक झील दुनिया की पहली तैरती हुई झील के नाम से भी जानी जाती है और यह मणिपुर में स्थित है। तो लोकटक झील इज लोकेटेड इन मणिपुर और यह दुनिया की पहली तैरती हुई झील है और यह बहुत ही अच्छा पर्यटन स्थल है। मणिपुर में बहुत से लोग लोकटक झील की सैर करने जाते हैं। Right answer is here option C. आते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पर। निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। शिपकिला, लिपुलेख, नाथुला और जोजिला यह दर्रे हैं। उत्तराखंड, हिमाचल, कश्मीर और सिक्किम यह राज्य हैं। आइए हम इस मैप के माध्यम से देखते हैं कि हमारा शिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में है, लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड में है, नाथुला दर्रा सिक्किम में है और जोजिला दर्रा दर्रा जम्मू कश्मीर में लोकेटेड है। जम्मू कश्मीर में 5 दर्रे हैं, जोजिला, पीर पंजाल, काराकोरम, बनिहाल और बुर्जिल। हिमाचल में रोहतांग, शिपकिला और आइए अब हम अपने क्वेश्चन पर आते हैं। तो इस क्वेश्चन में राइट मैचिंग है हमारा ऑप्शन बी, शिपकिला हिमाचल प्रदेश, लिपुलेख उत्तराखंड, नाथुला सिक्किम और Zojila Kashmir. So right answer is option B. आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 पर। जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? यह यूपीएससी 2015 का क्वेश्चन है। जवाहर सुरंग भारत के जम्मू कश्मीर राज्य के रामबन जिले के बनिहाल दर्रे में स्थित है। अगर दर्रा पूछा जाए तो बनिहाल दर्रा यहाँ पर है। यह पीर पंजाल जम्मू कश्मीर के दक्षिण पश्चिम में पीर पंजाल श्रेणियों के मध्य स्थित है। यह जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाला यह दर्रा मुल्क मार्ग पर स्थित है, अर्थात यह जम्मू को श्रीनगर से जोड़ता है और भारत और पाकिस्तान के बीच नियंत्रण रेखा पर स्थित है। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है इन डिफेंस सिचुएशंस। आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। किस राज्य में साइबेरियन सारस के लिए आदर्श प्राकृतिक स्थान है? आप फिगर में देख पा रहे होंगे, यह बहुत ही सुंदर पक्षी है साइबेरियन सारस या साइबेरियन क्रेन। असम के दो राष्ट्रीय उद्यान कांजीरंगा और मानस में साइबेरियन सारस को आदर्श प्राकृतिक निवास स्थान माना गया है। तो यहाँ पर अगर राष्ट्रीय उद्यान पूछा जाए डियर एस्पायरेंट, कांजीरंगा और मानस। अगर राज्य का नाम पूछा जाए तो कहाँ पर है ये कांजीरंगा और मानस? असम में। पक्षी का नाम पूछा जाए तो साइबेरियन सारस। और इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं, कांजीरंगा उद्यान गैंडे के लिए भी जाना जाता है।
आते हैं आज के हमारे लकी क्वेश्चन पर, जिसका आंसर देकर आपका नाम कल कमेंट सेक्शन में अनाउंस किया जाएगा। तो हमारा क्वेश्चन है, भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना की गई थी, यह बताना है यह कहाँ पर की गई थी? दार्जिलिंग, शिवसमुद्रम, मोहरा या सिक्किम में। इसका करंट आंसर ऑप्शन जरूर दीजिएगा और साथ ही इस वीडियो में एम रखते हैं हम 50 लाइक का, तो डियर एस्पायरेंट अपना एक लाइक देकर इसे 50 तक जरूर पहुंचा देना। कल राइट आंसर दिए थे विजय राज ने, सोनू कुमार ने, प्रियम ने और शाहरुख मोहम्मद, नेहा कुशवाहा ने। Thank you for watching. इसी तरह आप सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक कीजिए और शेयर करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक पहुंचाइए और अपनी तैयारी को बनाए रखिए। आने वाली यूपीएसआई और अन्य यूपीपीसीएल, यूपीआरवीएनएल, RRBNTPC सभी परीक्षाओं के लिए यह टेस्ट सीरीज बहुत ही उपयोगी होगी। Thank you.